भारतीय हूँ।
जी सर।
कहाँ तक सहमत है इससे?
सर वो ये समझने के लिए वो किस लिए ऐसा कहते थे ये जानना ज़रूरी है।
दो स्टेटमेंट बता रहा हूँ।
जी सर।
मैं प्रथमता राष्ट्रवादी हूँ, द्वितीयता राष्ट्रवादी हूँ, अंततः राष्ट्रवादी हूँ।
अंततः राष्ट्रवादी हूँ।
ये जिन्ना का है। मैं पहले हिंदू हूँ, बाद में भारतीय हूँ, ये गांधी जी का है।
जी सर।
दोनों में से किससे सहमत हैं आप?
सर सहमत तो कॉन्टेक्स्ट पे डिपेंड करता है। जैसे गांधी जी इसलिए ये बोलते थे कि वो ये उनको पता था कि हमारे यहाँ पे जो संस्कृति है उसमें धर्म का भी बहुत बड़ा रोल है और धर्म के वो तात्विक रूप को लेके चलते थे कि उसका जो मेटाफिजिक्स है वो तो सारे धर्मों का सेम है। तो हिंदू होना भी आप उनके लिए
सारे आर्गूमेंट्स अगर हम पलट दें और जिन्ना का मैं पहले एक मुसलमान हूँ, उसके बाद भारतीय हूँ, तो आप जस्टिफाई करेंगे?
जी। सर जस्टिफाई तो बाद में जो प्रैक्टिकल चीज़ें घटित हुई उससे हम देख
बात की चीज़ें मैं सिर्फ स्टेटमेंट को पूछ रहा हूँ, जस्टिफाई करेंगे?
जी नहीं सर।
नहीं करेंगे। मतलब गांधी जी के व्यक्तित्व में कमियां थीं।
सर किस व्यक्तित्व में कमियां नहीं होती, लेकिन
पत्नी को पीटते थे, बेटों को जाने नहीं दिए, दक्षिण अफ्रीका नहीं जाने दिए उसको, सी राजगोपालाचारी लड़की से शादी नहीं करने दिए, अपने विरोधियों को डराने के लिए अनशन पर बैठ जाया करते थे, न सुभाष को लाइक किए, न जवाहरलाल को लाइक किए, न अंबेडकर को लाइक किए, जो उनके विरोध में आया तुरंत उसको किनारे लगा दिए। कांग्रेस को धमकी देते थे, आंदोलन स्वीकार नहीं करेगी, देश के बालों से इससे बड़ा आंदोलन खड़ा कर दूंगा। सब कहाँ तक सही था?
सर आप जितने आरोप लगा रहे हैं सारे आरोपों से तो मैं नहीं रखता अपनी सेम सेम राय।
लेकिन ये फैक्ट है ना, ये जो मैं बता रहा हूँ।
नहीं सर, बाद की चीज़ें तो मैंने उतनी पढ़ी भी नहीं है, लेकिन हाँ जहाँ तक उनके बेटे को पढ़ने न जाने का वो हुआ।
अपने विरोधियों को डराने के लिए अनशन में बैठते थे ना
सर, तो उनके विरोधी भी तो जो ब्रिटिशर्स थे वो भी तो गलत ही थे, वो तो सत्य के रास्ते।
जवाहरलाल नेहरू ने वर्ष 1934 में अपने और गांधी जी के बीच मतभेदों को दर्शाते हुए विदर इंडिया के नाम से एक लेख लिखा था।
जी। जी सर।
कई आर्टिकल लिखे थे और उसमें उन्होंने गांधी जी से कहा था कि मुझे लगता है उल जलूल निर्णय लेते हैं और घटनाएं बीत जाने के बाद स्वयं को सही सिद्ध करने में कोई ना कोई तर्क गढ़ देते हैं।
जी।
मेरे आपके बीच में समानता कोई बिंदु नहीं है।
सर वैचारिक मतभेद तो किसी भी जैसे डेमोक्रेसी या किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए भी एंड में अच्छा ही साबित होता है।
अच्छा, दूसरा एक स्टेटमेंट था जवाहरलाल नेहरू का गांधी जी पर, जब उन्होंने सविनय अवज्ञा वापस ड्रॉप कर दिया था।
जी सर।
इस तरह होता है दुनिया का अंत, धमाके के साथ नहीं बल्कि रिरिहाट के साथ। आम जनता का दिल भले टूट जाए, कुछ लोगों की जेबें हल्की नहीं होनी चाहिए। इससे कहाँ तक सहमत हैं आप?
ये जवाहरलाल जी का कथन था।
ये जवाहरलाल नेहरू का है और बिपिन चंद्रा की किताब में साफ साफ लिखा होगा, आपने तो पढ़ा ही होगा।
जी सर, मैंने बिपिन चंद्रा नहीं।
अच्छा, कोई बात नहीं, यह स्टेटमेंट उन्हीं का है।